हेलो फ्रेंड्स, होप यू और डूइंग वेल, आज का वीडियो कैसे घर पर बैटकर ही रेश्मी घने बाल पाया जा सकता है, सीरीज टू है, तो आईए जान लेते हैं, सिर्की मसाज करें, दो बड़े चम्मच नारियल का तेल, दो चम्मच ओली वॉयल, दो चम्मच कैस्ट के बालो के लंबाई तक अच्छे से मसाज करें, दो घंटे बाद बालो को एक माइल शैंपू से धो ले, आप पहले दिन ही इसके इस्तेमाल से अपने बालो को चमकदार और शाइनी स्मूथ महसूस कर पाएंगे, सेकिंड सेप का सिर्का, पानी और सेप के सिर्के को बराब और घना बनाता है, अगर आपको डेंडर्फ की समस्या है तो ये सेप का सिर्का आपके डेंडर्फ हटाने में काफी मदद करता है, ये आपके बालो के पी-च लेवल को बनाए रखता है, केले का हियर पैक, एक केला पका हुआ केले को मैश करके, उसमें दो चम्मा शहत और दही मिलाए और स्मूद पेस्ट तयार करें, अब इस पेस्ट को अपने बालो के जड़ो में लगाए और एक घंटे बाद बालो को धो ले, आपके बाल मुलायम और शाइनी हो जाएंगे, केले में काफी मात्रा में फ्रूट एसिड होते हैं, जैसे फ्रूक्टोज, ग्लू अब इस पेस्ट को बालो में लगाए और एक घंटे बाद मायल शैंपू से बालो को धो ले, आपके बाल शाइनी मुलायम स्मूथ हो जाएंगे, अलोवेरा जैल, अलोवेरा में एंटी बैक्टिरियल एंटी अक्सिडेंट होता है, जो आपके बालो को नमी प्रदान कता है इसका जैल इस्तमाल करने से आपके बाल जढ़ना बंद हो जाएंगे और आपके बाल चमकीले हो जाएंगे, अलोवेरा जैल को बालो में अच्छे से लगाकर एक घंटे बाद मायल शैंपू से धो ले, तो ये थे बालो को सुन्दर बनाने के लिए कुछ घरेलू उपाएं होप आप सबको आज का वीडियो हेल्फुल लगा होगा और पसंद आया होगा, इसी टाइप के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब सरूर कीजिए, थैंक्स वर वाचिंग, बाई